नमस्कार दोस्तों मैं नरेंद करनानिक कृष्णा प्रांट केर में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा केसे हम वीजो द्वारा देशी निम्बू के पोदे तयार करते हैं दोस्तों बहुती अच्छा प्रोसेजरा बहुती आसान है वीडियो में अंतक बने रही है दोस्तों देशी निम्बू के सीड्स हम आसानी से कहां से प्राप कर सकते हैं वाइबरीड सीड कहां से हम ले सकते तो इसके लिए मैं बिल्कुल यह आसान तरीका बताता हूं आपको बजार से आप कोई भी निम्बू क्या जो आप क्वालिटी आप पसंद करते हो उस क्वालिटी के निम्बू ले आईए और दोस्तों उसके सेड्स निकालने के बाद में दोस्तों आपको पांच दिन के लिए इसको चाया में सुकाना है दोस्तों जो यह आप सीड्स देख रहे हो मैंने पांच दिन पहले ही निकाले थे और चाया में सुके वे थे अब दोस्तों इसके अंदर में अच्छे सीड्स होते हैं उनको बिल्कुल नहीं लगाया जाता स सारे के सारे दोस्तों इसको फेंग देते हैं और जो अच्छे सीड्स होते हैं जो मोटे होते हैं उनको हम रख लेंगे इन सीड्स का रिजल्ट दोस्तों हमारे को 100% मिलेगा अब दोस्तों मिट्टी की बात करते हैं तो मिट्टी के लिए दोस्तों आप कोई भी मिट्टी ले स और दोस्तों फिर एक एक सेंटीमिटर गहराई पर इस सेड्स को लगाते रहेंगे इन सारी थेलियों को दोस्तों हमारे को सेमिसेड एरिया के नीचे ही रखना है और पानी की बात करें तो दोस्तों इसको हमारे को अब गिला ही रखना जब तक इसके सेड्स स्प्राउट नही हो जाते निम्भू के साथ दोस्तों आप चाहें तो अमरूद केesta भीशिट्स लगा सकते और आपके पास है अनार के भी लगा सकते हो अनार भी आप जार से लाके पांच दिन के लिए विले शृका लीजिए और अराम से इसको लगा सकते हो इसका फाइदा दोस्तों बहुत अच्छा मिलता है क्योंकि दोस्तों अगर बारिस में लगाओगे तो ये पांच दिन में स्प्राउट होंगे लेकिन अभी लगाओगे तो इसके अंदर दोस्तों हमारे को 10 से 12 या 15 दिन का टाइम लगेगा लेकिन इसका फाइदा है होगा आगे आने वाले टाइम में दोस्तों की जब इसको दोस्तों बारिस लगेगी तो ये वैसे ही स्प्राउट होए रहेंगे और बारिस लगने पे दोस्तों बहुत जल्द इनका बढ़ा होगा एक साथ क्योंकि हमने जर्मिनेशन पहले ही कर लिया था अब दोस्तों इसको अच्छे से पानी देंगे पानी दोस्तों इसको बरपूर देना है ताकि थेली नीचे तक गिली हो जाए एक बार नहीं दो वार तीन वार करके देना है चायते हो दोस्तों आप इसको गमले भी लगा सकते हो आराम से तयार कर सकते हो अब दोस्तों मैं आपको 15 दिन बाद का result दिखाता हूँ यह दोस्तों आप 15 दिन बाद में शेडलिंग का result है बहुत इच्छे और सुंदर बोदे लगा है देखिए ऐसा लगी नहीं रहा है कि हमने 50 डिग्री सेल्सियस टापमान में तयार कियें और सारे के सारे अप्रोक्षिमेट आप 99% रिजल्ट कह सकते हो बहुत ही अच्छे पोदे और ये दोस्तों 15 दिन बाद का रिजल्ट है तो इस प्रकार आप आराम से घर पे अभी इस गर्मी में 50 डिग्री सेल्सियस के आप माना उस पे आराम से पोदे तयार कर सकते हो दोस्तों सीर्लिंग का फाईदा ये होता है कि जो हमने सीर्स लिये हैं जिस टाइप का हमने निम्बू लिया है फल जो लगेगा पोदा बड़ा होने के बादे हैं वही लगेंगे ये देखे दोस्तों मेरा देशी निम्बू का पोदा है जो कि दोस्तों पूरे बारे महीने तक फल देता रहता है ये पूरा बारा मासी हो गया है पूरे सालवर इसमें फल लदे रहते हैं अब दोस्तों तुनना करते हैं ग्राफ्टिंग और देशी निम्बू के पुदेगी तो देशी निम्बू का पुदा बहुत ज्यादा जल्दी बढ़ता है और फ्रूटिंग दोस्तों इसके अंदर साड़े तीन-चार साल के बाद में सुरू होती है और ग्राफ्टिंग के अंदर दोस्तों जल्दी फ्रूटिंग शुरू हो जाती है लेकिन उसके अंदर दिकत यह आती है दोस्तों कि उसके अंदर फ्रूटिंग बहुत ही कम होती है तो यह था दोस्तों आज का मेरा वीडियो वीडियो कैसा लगा? लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, सेर कीजिए थैंक यू